हेलो गुड मॉर्निंग क्लास आज हम करने जा रहे हैं क्लास फोर्थ का लेसन फिफ्टीन हमारे उत्सव और त्योहार। देखिए, हम सबको पता है हम कहाँ पर रहते हैं, हम भारत के अंदर रहते हैं और सबसे ज़्यादा फेस्टिवल हमारे इंडिया के अंदर ही सेलिब्रेट किए जाते हैं। इसका एक रीज़न तो ये भी है कि इंडिया के अंदर अलग अलग धर्मों के लोग रहते हैं तो यहाँ पर बहुत सारे फेस्टिवल यहाँ पर बेटा सेलिब्रेट किए जाते हैं। तो उसी से रिलेटेड आपकी एक छोटी सी ये पोयम है जो बहुत ही अच्छी है। देखिए, हमारे उत्सव और त्योहार देते खुशियाँ हमें अपार। ये तो हमें पता ही है कि जब भी हमारा कोई फेस्टिवल आने वाला होता है तो हमें बहुत ज़्यादा खुशी होती है कि ये वाला फेस्टिवल अब आने वाला है, जिससे हमें हमारे अंदर पहले ही क्या भर जाती है, हैप्पीनेस भर जाती है, खुशी होने लग जाती है कि अब हमारे पास क्या है, ये वाला फेस्टिवल आने वाला है। देखिए, मकर संक्रांति, पोंगल या खिचड़ी या कहो लोहड़ी का त्योहार, रंग बिरंगे द्वार सजाकर खूब बांटते हैं उपहार। अब देखिए अलग अलग तरीके के हमारे फेस्टिवल आते हैं ना, जैसे मकर संक्रांति, पोंगल या फिर लोहड़ी। जैसे कि अगर लोहड़ी की बात करें तो उस पर हम रेवड़ी और मूंगफली बांटते हैं। मकर संक्रांति पे भी अलग अलग तरीके की मिठाइयाँ, डिशेस वगैरह बनाई जाती हैं, तो जिससे हमें क्या मिलता है, खूब ही आनंद मिलता है। और हमें फेस्टिवल्स पे मिलते हैं ना, उपहार मिलते हैं, गिफ्ट मिलते हैं, जिससे कि क्या लगता है, बहुत ही ज़्यादा आनंद आता है। आप क्या करते हो फेस्टिवल में, बहुत ही ज़्यादा इंजॉय करते हो। हमारे उत्सव और त्योहार देते खुशियाँ हमें अपार। तो देखिए बेटा, इसमें वो यही कह रहा है कि देखो, जब हमें काफ़ी सारे उपहार मिलते हैं और हम खूब मज़े करते हैं तो उससे हमें क्या मिलती है, खुशी मिलती है। बसंत पंचमी, होली मतवाली, ईद दिवाली, गुरु पर्व क्रिसमस, रंग बिरंगे पहन वस्त्र, खूब मनाते हैं त्योहार। अब वो बिल्कुल ठीक कह रहा है। यहाँ पर अलग अलग हमारे फेस्टिवल आते हैं, जैसे होली है, ईद है, दिवाली है, गुरु पर्व है, क्रिसमस है। इन पर हम क्या डालते हैं, हम नए नए कपड़े डालते हैं और खूब मज़े करते हैं। देखो, होली पर भी हम खूब मज़े करते हैं, किस तरीके से हम एक दूसरे पर रंग डालते हैं और खूब मज़े करते हो आप सब। इसी तरीके से दीपावली पर दिए जलाते हैं, पटाखे जलाते हैं, तो हमें बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। और क्रिसमस पे जो सेंटा क्लोज है वो हमें गिफ्ट्स देता है, तो जिससे हमें क्या मिलती है, बहुत ही ज़्यादा बेटा खुशी मिलती है, बहुत ही अच्छे लगते हैं हमें ये फेस्टिवल्स। यानी कि आप खुद ही सोचो, अगर पूरे के पूरे साल कोई फेस्टिवल ही ना हो तो पूरा का पूरा साल कितना बोरिंग हो जाएगा। इन फेस्टिवल्स की मदद से हम क्या करते हैं, इंजॉयमेंट करते हैं। तो देखिए आगे, हमारे उत्सव और त्योहार देते खुशियाँ हमें अपार। देखो आए राष्ट्रीय त्योहार, देश प्रेम का लिए पैगाम। राष्ट्रीय ध्वज रहा फहर, मातृभूमि करे प्रणाम। अब बहुत से हमारे राष्ट्रीय त्यौहार भी आते हैं, लाइक पंद्रह अगस्त हो गया, छब्बीस जनवरी हो गई, ये हमारे क्या हैं, बहुत ही अच्छे फेस्टिवल है, ये भी हमारे एक तरीके के राष्ट्रीय त्यौहार है, जिसको हम किस लिए मनाए जाते हैं ये, क्योंकि पंद्रह अगस्त को हमारे देश को आज़ादी मिली थी। इस तरीके से हमारे कुछ जो फेस्टिवल्स है, राष्ट्रीय त्यौहार है, वो भी बड़े अच्छे से यहाँ पर इंडिया के अंदर सेलिब्रेट किए जाते हैं। और यहाँ पर ही सबसे ज़्यादा अच्छे अच्छे सीजन्स भी हैं, इतने ज़्यादा सीजन्स कहीं और नहीं हैं जितने कि बेटा हमारे इंडिया के अंदर है। हमारे इंडिया के अंदर बहुत डिफरेंट डिफरेंट तरीके के सीजन्स हैं। आगे देखिए बेटा, देखिए, हमारे उत्सव और त्योहार देते खुशियाँ हमें अपार। पंद्रह अगस्त मिली आज़ादी। अब उन्होंने देखो वही बात कह दी ना कि पंद्रह अगस्त को हमें क्या मिली थी, आज़ादी मिली थी हमारे देश को। आपको तो पता ही है कि पहले देश किसका गुलाम था, अंग्रेज़ों का गुलाम था। लेकिन फिर पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में उनको क्या मिल गई थी, आज़ादी मिल गई थी। और छब्बीस जनवरी बना संविधान। और वो बिल्कुल ठीक कह रहा है। और छब्बीस जनवरी क्यों मनाई जाती है, क्योंकि उस दिन हमारा संविधान बना था। पाँच सितंबर शिक्षक दिवस आप सेलिब्रेट करते हैं ना स्कूल में भी फाइव सितंबर, तो उस दिन क्या होता है, टीचर्स डे आप अच्छे से सेलिब्रेट करते हो। और चौदह सितंबर हिंदी दिवस महान, और चौदह सितंबर को क्या मनाया जाता है, हिंदी दिवस। हमारे उत्सव और त्योहार देते खुशियाँ हमें अपार। तो फिर से वही कह रहा है कि हमारे यहाँ डिफरेंट डिफरेंट तरीके के फेस्टिवल्स होते हैं जो हमें बहुत ही ज़्यादा क्या देते हैं, खुशी देते हैं। और फेस्टिवल तो होते ही हैं सेलिब्रेट करने के लिए, इंजॉयमेंट करने के लिए। तो ये आपकी एक छोटी सी पोयम थी बेटा। दोबारा देखिए एक बार इस पोयम को, अब वो इसमें क्या कह रहा है देखिए। अगर मैं आपको यही पिक्चर देख देखने के लिए बोल दूँ तो आप फटाफट से मुझे बता सकते हैं कि ये कौन सा फेस्टिवल सेलिब्रेट हो रहा है। देखो ये पिचकारी में से इसके ऊपर कलर्स डाल रहा है, तो आप बता सकते हो कि ये कौन सा फेस्टिवल है बेटा, हमारा होली का। अब अगर हमारा होली का फेस्टिवल है तो देखो हम उसे बहुत ही ज़्यादा इंजॉय करते हैं। आप होली पर क्या करते हो, गुब्बारे लाते हो, रंग लाते हो और खूब सारा इंजॉय करते हो। अपने फ्रेंड्स के साथ क्या करते हो, होली को सेलिब्रेट करते हो। इसी तरीके से अगर मैं इस फेस्टिवल की पूछूं तो आप मुझे इजीली बता दोगे, क्योंकि ये दिए जला रहे हैं और पटाखे फुलझड़ी जला रहे हैं, तो इससे हमें पता चलता है कि ये कौन सा फेस्टिवल सेलिब्रेट कर रहे हैं बेटा, ये दिवाली का फेस्टिवल सेलिब्रेट कर रहे हैं। हमें पता है दिवाली क्यों मनाई जाती है, क्योंकि इस दिन श्री रामचंद्र जी अपने घर वापस आए थे। आगे देखिए ईद।
ये एक दूसरे के गले मिल रहे हैं और इनकी कॉस्ट्यूम देखकर ही पता चल रहा है कि ये कौन सा फेस्टिवल सेलिब्रेट कर रहे हैं बेटा, ईद का। और हम ये भी बता सकते हैं कि देखिए, ये कौन सा फेस्टिवल है हमारा, ये दिखा रखा है ना सरदार तो ये गुरु पर्व दिखा रखा है। और ये हमारा कौन सा फेस्टिवल दिखा रखा है, क्रिसमस। तो देखो, इन पिक्चर्स को देखने पर एक चीज़ और अच्छे से हमें पता चलती है ये कि हमारे इंडिया के अंदर डिफरेंट डिफरेंट धर्मों के लोग रहते हैं। देखो, जैसे कि दिवाली हो गई या फिर होली हो गई, ये तो हिंदू लोग मनाते हैं। और ईद, ये कौन मनाते हैं? मुस्लिम। ये मुस्लिम्स मनाते हैं, ये मुस्लिम्स का फेस्टिवल होता है ईद। और ये गुरु पर्व ये किनका होता है? सिख। जो सरदार होते हैं ना, वो इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट करते हैं। और जो क्रिश्चियंस होते हैं, ईसाई होते हैं, वो धूमधाम से कौन सा फेस्टिवल मनाते हैं बेटा? क्रिसमस सेलिब्रेट करते हैं। तो देखो, मीन्स हमारे इंडिया के अंदर डिफरेंट डिफरेंट तरीके के धर्मों के लोग रहते हैं और सभी बहुत ही प्यार से रहते हैं, भाईचारे के साथ रहते हैं, कोई किसी से लड़ता नहीं है। और सबके साथ हमें भी कैसे रहना चाहिए? प्यार से रहना चाहिए और किसी से भी किसी तरीके का भेदभाव नहीं करना चाहिए। तो देखिए, एक बार ये पोएम हम दोबारा पढ़ लेते हैं अब, क्योंकि आपको समझा तो दी गई है। देखिए, हमारे उत्सव और त्योहार देते खुशियाँ हमें अपार। मकर संक्रांति, पोंगल या खिचड़ी या कहो लोहड़ी का त्योहार, रंग बिरंगे द्वार सजाकर खूब बांटते हैं उपहार। हमारे उत्सव और त्योहार देते खुशियाँ हमें अपार। बसंत पंचमी, होली मतवाली, ईद दिवाली, गुरु पर्व, क्रिसमस, रंग बिरंगे पहन वस्त्र खूब मनाते हैं त्योहार। हमारे उत्सव और त्योहार देते खुशियाँ हमें अपार। देखो आए राष्ट्रीय त्योहार, देश प्रेम का लिए पैगाम। राष्ट्रीय ध्वज रहा फहर, मातृभूमि को करे प्रणाम। आगे देखिए बेटा, हमारे उत्सव और त्योहार देते खुशियाँ हमें अपार। पंद्रह अगस्त मिली आज़ादी, छब्बीस जनवरी बना संविधान, पाँच सितंबर शिक्षक दिवस, चौदह सितंबर हिंदी दिवस महान। हमारे उत्सव और त्योहार देते खुशियाँ हमें अपार। तो देखो, ये बहुत ही एक अच्छी सी पोयम थी जिसमें हमें ये बताया हुआ था कि हमारे इंडिया के अंदर बहुत ही अच्छे अच्छे फेस्टिवल सेलिब्रेट किए जाते हैं। जैसे अब देखिए, अब रक्षाबंधन भी आ जाएगा, फिर हमारे वही फेस्टिवल शुरू हो जाएँगे, दशहरा भी आ जाएगा, दिवाली भी आ जाएगा। और ये किस लिए होते हैं? जिससे हमें क्या पता चले, काफ़ी सारी बातें भी हमें अच्छी अच्छी सीखने को मिले और हम थोड़ा सा फेस्टिवल पे इंजॉयमेंट भी कर सकें। ठीक है बेटा, अब हम करेंगे इसकी बैक एक्सरसाइज। देखिए इसके नए शब्द। उत्सव। उत्सव का मतलब ही हमारा क्या होता है? त्योहार। उत्सव को हम क्या बोल सकते हैं बेटा? त्योहार। अपार। अपार का मतलब होता है बहुत अधिक, मीन्स बहुत ज़्यादा। द्वार। द्वार का मतलब होता है दरवाज़ा। इसी तरीके से वस्त्र। वस्त्र का मतलब होता है कपड़ा। पैगाम। पैगाम का मतलब होता है संदेश। ध्वज। ध्वज का मतलब होता है बेटा झंडा। आगे देखिए, अब वो कह रहा है त्योहार हमें क्या देते हैं? हमें पता है कि त्योहार हमें क्या देते हैं? खुशियाँ। हमें बहुत खुशी होती है, बहुत मज़े करते हैं हम फेस्टिवल्स पे। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? चौदह सितंबर को। ये हैं तो हमारे छोटे छोटे क्वेश्चंस, पर इसमें भी देखो हमारे कुछ जीके के क्वेश्चंस निकल के आ गए हैं। जैसे कि देखो हमारा देश कब आज़ाद हुआ था? पंद्रह अगस्त को। संविधान कब बना था? छब्बीस जनवरी को। इसी तरीके से शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? पाँच सितंबर को। ठीक है, और हिंदी दिवस चौदह सितंबर को। देखो तो इसमें तीन चार हमारे जीके के क्वेश्चंस भी निकल के आते हैं, तो आपको इनको ध्यान रखना है। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? चौदह सितंबर को। आगे देखिए, राष्ट्रीय त्योहार क्या पैगाम लेकर आते हैं? राष्ट्रीय त्योहार देश प्रेम का पैगाम लेकर आते हैं। मीन्स कि हमें अपने देश से प्यार करना चाहिए और अपने देश पर गर्व करना चाहिए, और इसीलिए हमें अपने जो हमारा राष्ट्रीय ध्वज है, राष्ट्रीय फ्लैग है, हमारा नेशनल फ्लैग, उसकी हमें हमेशा रिस्पेक्ट करनी चाहिए। आगे देखिए बेटा, देखिए इनमें से कौन सा राष्ट्रीय त्योहार नहीं है? पाँच सितंबर, पंद्रह अगस्त या फिर छब्बीस जनवरी, ये दोनों तो राष्ट्रीय त्योहार हैं। कौन सा अलग है हमारा? पाँच सितंबर। हमारा संविधान कब बना था? अब ये देखो इंटरेस्टिंग बात पूछी है उसने, टू अक्टूबर को, फोर्टीन सितंबर को या ट्वेंटी सिक्स जनवरी को? तो ट्वेंटी सिक्स जनवरी को। आगे देखिए बेटा, स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? छब्बीस जनवरी, पंद्रह सितंबर या फिर पंद्रह अगस्त को? पंद्रह अगस्त को। इसी तरीके से आप आगे देखिए बेटा, कविता की पंक्तियाँ पूरी कीजिए। देखो हम पीछे पोयम पढ़ के आए हैं तो हम ये कविता पूरी कर सकते हैं। देखो आए राष्ट्रीय त्योहार।
देश प्रेम का लिए पैगाम, राष्ट्रीय ध्वज रहा फहर, मातृभूमि को करे प्रणाम, हमारे उत्सव और त्योहार, देते खुशियाँ हमें अपार, बसंत पंचमी होली मतवाली, ईद दिवाली गुरु पर्व क्रिसमस, रंग बिरंगे पहन वस्त्र, खूब मनाते हैं त्योहार। तो ये हमारी एक छोटी सी पोएम थी। उन्होंने बीच बीच में से हमें शब्द दे रखे थे, हमको वो पोएम पूरी कंप्लीट करनी थी। तो आगे देखिए बेटा, अब उसने कहा है दिए गए शब्दों के समान तुक वाले शब्द लिखिए। समान तुक वाले मतलब सेम साउंड वाले, जैसे रंग, भंग, फहर, लहर, सेम साउंड, होली, गोली, अपार, अचार, क्योंकि इनमें हमारी सेम साउंड आ रही है। समान तुक मतलब जिसे आप इंग्लिश में एक तरीके से राइमिंग वर्ड्स ही बोल देते हो। आगे देखिए, अब वो कह रहा है हमें दिए गए शब्दों में क्या लगाना है, आई या फिर ई ए। जैसे देखो पढ़ाई, तो ये हम अगर इन्हें प्लस कर देंगे तो ये क्या बन गया, पढ़ प्लस आई, तो ये पढ़ाई हो गया। चढ़ प्लस आई, चढ़ाई। कठिन प्लस आई, कठिनाई। इसी तरीके से देखो देश प्लस ई ए, देशीय। भारत प्लस ई ए, भारतीय। समान प्लस ई ए, सम्मानीय। तो अगर हमने इन्हें जोड़ा तो हमारा ये वर्ड बन सकता है। इसी तरीके से बेटा आगे देखिए, उसने कहा नीचे दिए गए शब्द जाल में से दस त्योहारों के नाम ढूंढकर लिखिए। अब ये आपको पजल्ड ही दे रखा है, आपको इसमें से ढूंढना है। जैसे कि अगर मैंने ढूंढा तो ये बना गुरु पर्व, ये बन गया हमारा लोहड़ी, पोंगल, वैसाखी, ओणम, दशहरा, दीपावली, रक्षाबंधन, क्रिसमस और ईद। इस तरीके से आपको इसमें से टेन फेस्टिवल्स ढूंढने हैं। आगे देखिए बेटा, अब आपको इसमें क्या करना है, इसमें हमें वही जो टेन फेस्टिवल्स हमने ढूंढे थे उसमें से वो आपको यहाँ पर लिखने हैं। जैसे कि देखो, गुरु पर्व, लोहड़ी, पोंगल, बैसाखी, ओणम। इसी तरीके से बेटा रक्षाबंधन, दशहरा, दीपावली, ईद और क्रिसमस। इस तरीके से जो हमारे टेन फेस्टिवल्स हैं, हमने इसमें से ढूंढे। आगे देखिए वो क्या कह रहा है। दिए गए शब्दों को शब्दकोश के क्रम से लिखिए, जैसे रंग, जनवरी, ईद, उपहार, इन्होंने हमें दे रखा है। तो देखो ईद, उपहार, जनवरी, रंग, इन्हें हमें क्या लगाना था? हमें क्रम से लगाना है इन्हें। तो देखिए अब इन शब्दों को शब्दकोश के क्रम में लिखिए। अब देखो उन्होंने हमें क्या दे रखे हैं, कुछ वर्ड्स दे रखे हैं, जैसे कि पोंगल, दिवस, उत्सव, वस्त्र, हिंदी, महान, अपार, आज़ादी। अब हमें क्या करना है, इनको अरेंज करना है। अपार, आज़ादी, उत्सव, दिवस, इसी तरीके से पोंगल, महान, वस्त्र और हिंदी। आगे देखिए बेटा, अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग दिया हुआ है उन्होंने हमें। हर त्योहार को मनाने का कोई ना कोई कारण है। अधिकतर चीज़ों के पीछे कोई ना कोई रीज़न होता है। अब हम फेस्टिवल्स मनाते हैं क्योंकि उनके पीछे कोई ना कोई स्टोरी होती है हमारी। जैसे कि अगर हम दिवाली की बात करें तो लोगों ने दिवाली मनानी ही शुरू क्यों की थी? क्योंकि जिस टाइम पे श्री राम अयोध्या वापस आ रहे थे तो उस दिन बहुत काली अंधेरी रात थी। उनको आने में कोई प्रॉब्लम ना हो तो जो वहाँ के लोग थे उन्होंने सड़कों पे, अपने घरों के बाहर और अपनी छतों पे क्या रख दिए थे, दीपक मीन्स दिए जला के रख दिए थे, जिससे कि चारों तरफ क्या हो गई थी, बहुत ही ज़्यादा रोशनी हो गई थी। और उनको बड़ी खुशी भी थी कि श्री राम आज वापस आ रहे हैं। तो इसी खुशी में जो हमारा दिवाली का त्यौहार है वो सेलिब्रेट किया जाने लगा था। इसी तरीके से हर फेस्टिवल फेस्टिवल को मनाने के पीछे कोई ना कोई कारण होता है। ठीक है बेटा, नीचे दिए गए त्योहार कब और किन कारणों से मनाए जाते हैं? जैसे कि अब एक तो दे दिया उन्होंने जन्माष्टमी। पहले तो है कि ये त्यौहार कब मनाया जाता है, ये त्यौहार या तो अगस्त में आता है या फिर सितंबर में आता है, पहली बात। और ये मनाया क्यों जाता है, कारण क्या है, जन्माष्टमी मनाई क्यों जाती है, रीज़न क्या है। देखो जैसे आप अपना बर्थडे मनाते हो तो आप कैंडीज क्यों लेके आते हो उस दिन? इसलिए क्योंकि वो स्पेशल डे है, उस दिन आपका बर्थ हुआ था। ठीक है, इसी तरीके से जन्माष्टमी या तो अगस्त या फिर सितंबर में मनाई जाती है। और क्यों मनाई जाती है? श्री कृष्ण का जन्मदिन, जो हमारे कृष्ण भगवान है उनका जन्म हुआ था इस दिन। इसी उपलक्ष्य में हर साल हम क्या सेलिब्रेट करते हैं बेटा? जन्माष्टमी। ठीक है, इसी तरीके से अगला जो हमारा है वो है बाल दिवस। अब बाल दिवस कौन सी डेट को मनाया जाता है? चौदह नवंबर को।
और किस उसमें मनाया जाता है? पंडित जवाहरलाल नेहरू का जन्मदिन, क्योंकि उस दिन पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का जन्मदिन होता है और उस डे को चिल्ड्रंस डे के नाम से भी जाना जाता है। उस दिन बच्चों का बहुत ध्यान रखा जाता है और बच्चों को ही सारी छूट दी जाती है। इनफैक्ट स्कूल्स में भी अगर हम सेलिब्रेट करते हैं तो उस दिन टीचर भी स्टूडेंट्स को बनाया जाता है कि चलो आज आप हमें पढ़ाओ। और उस दिन ये क्यों सेलिब्रेट किया जाता है, चिल्ड्रन डे क्यों पड़ा उसका नाम? वैसे तो उस दिन पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का जन्मदिन होता है, लेकिन चिल्ड्रन डे भी इसलिए बोल सकते हैं क्योंकि पंडित जवाहरलाल नेहरू जी को बच्चे बहुत ज़्यादा पसंद थे। इसी उपलक्ष्य में 14 नवंबर को उनका जन्मदिन सेलिब्रेट किया जाता है, जिसे चिल्ड्रन डे भी बोल सकते हैं हम। गांधी जयंती। अब गांधी जयंती क्यों सेलिब्रेट की जाती है? उस दिन मोस्टली हमारा हॉलीडे होता है ना सबका, और वो कौन सी डेट को होता है? टू अक्टूबर को। और वो क्यों होता है? क्योंकि उस दिन महात्मा गांधी जी का जन्म दिवस होता है, मीन्स उनका बर्थडे होता है, क्योंकि महात्मा गांधी जी ने बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल अदा किया था हमारे देश को आज़ाद करवाने के लिए। वरना अब तक देखो हम तो अंग्रेज़ों के ही गुलाम होते, कोई भी खुल के कुछ काम कर ही नहीं सकता था। तो उनका जन्म दिवस होता है, इसीलिए वो टू अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है। होली, होली किस लिए, कौन से महीने में होती है? मार्च में, और नई फसल आने की खुशी में। किस लिए सेलिब्रेट की जाती है? क्योंकि तब नई नई फसल आ जाती है। ठीक है बेटा, आगे देखिए, आपको जो त्यौहार सबसे अच्छा लगता है उसका चित्र बनाइए और एक अनुच्छेद लिखिए। मीन्स उसके ऊपर कुछ लाइनें लिख सकते हो और जो फेस्टिवल आपको अच्छा लगता है उसकी पिक्चर आप यहाँ पे ड्रॉ करोगे। ड्रॉ कर दो या पेस्ट कर दो बेटा। अब देखिए, मुझे तो फ्रैंकली बताएँ कि मुझे तो दिवाली का त्यौहार सबसे अच्छा लगता है। तो देखो, दिवाली के बारे में जो भी पता है हम वो वहाँ यहाँ पर लिख सकते हैं। जैसे कि देखिए, भारत में अनेक त्यौहार मनाए जाते हैं, मीन्स बहुत सारे त्यौहार तो सेलिब्रेट किए जाते ही हैं इंडिया के अंदर, हमको ये चीज़ पता है, किंतु दीपावली का विशेष महत्व है। इस दिन भगवान श्री राम चौदह वर्ष का वनवास पूरा करके अयोध्या वापस आए थे। दीपावली के दिन लक्ष्मी पूजन किया जाता है। हमें पता है कि उस दिन लक्ष्मी जी की पूजा की जाती है ना, और सभी नए नए वस्त्र पहनते हैं और मिठाइयाँ बांटते हैं। चारों ओर खुशहाली का माहौल होता है। हमें यह त्यौहार मिलजुल कर मनाना चाहिए। तो देखिए, होता ही है दिवाली का त्यौहार जो होता है वो बहुत ही अच्छा त्यौहार होता है। उस दिन हम पटाखे चलाते हैं, नए नए कपड़े डालते हैं, पूजा करते हैं, दीपक जलाते हैं, मिठाइयाँ खाते हैं और मिलजुल कर सारे खूब सारे हम मज़े करते हैं।
तो दिवाली का त्यौहार तो होता ही है बहुत अच्छा। तो अब आपको करना क्या है बेटा, इसको लेसन को, ये जो पोएम है हमारी, इसको आप रीड करोगे, नए शब्द और क्वेश्चन आंसर्स आप नोटबुक में लिखेंगे और छोटा सा ऐसे उसके ऊपर लिखोगे उस फेस्टिवल के जो आपको अच्छा लगता है। जैसे मुझे तो दिवाली लगता था तो मैंने दिवाली के बारे में लिखा। आपको जो फेस्टिवल अच्छा लगता है आप उसके बारे में कोई टेन लाइन्स लिख लीजिएगा नोटबुक के ऊपर। और पूरी की पूरी बैक एक्सरसाइज इसमें फिल भी करनी है और लर्न भी करनी है। I hope आपको ये पोएम अच्छी लगी होगी बेटा। अब आपको अच्छा अच्छा करना है इसे। Thank you, have a nice day.